Hello friends, welcome to my channel nursing study. आज की वीडियो हम डिस्कस करेंगे the excretory system और इसे हम बोलते हैं urinarysystem. तो इसमें हम आज पढ़ेंगे Excretory System क्या होता है एंड ये कैसे वर्क करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका बेसिक जानेंगे कि urinary system, sorry excretory system या फिर urinarysystem क्या है, ठीक है। तो ये है हमारे ऑर्गन जो ये पूरा प्रोसेस यानी कि urinarysystem का जो प्रोसेस चलता है इन ऑर्गन्स के थ्रू चलता है, ठीक है। ये हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। तो ये क्या होता है, इसे बोलते हैं हम किडनी, ठीक है। टू पेयर्स ऑफ किडनी जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, pairs of ureters and urinary bladder, ये हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं और ये एक्सक्रीटरी का प्रोसेस कंप्लीट करते हैं, ठीक है। Pair of kidney, pair of ureter and urinary bladder, and इसे बोलते हैं हम यूरेथ्रा। इसके बाद हम ये देख लेते हैं कि ये हमारे बॉडी में कहाँ पर प्रेजेंट होता है। तो ये देखिए, ये हमारे बॉडी का स्ट्रक्चर और ये जो डायग्राम हमने पहले देखा था ये वही डायग्राम है, ठीक है। ये हमारे बॉडी के अंदर प्रेजेंट है और ये बिल्कुल हमारे बॉडी में बिल्कुल पीछे यानी कि सारे ऑर्गन्स के बिल्कुल पीछे प्रेजेंट होता है। ये देखिए, पेयर ऑफ किडनी है, pair of ureter, bladder and urethra. तो आगे हम नोट्स में इन सभी को डिस्कस करेंगे, किडनी में क्या होता है, किडनी कैसे वर्क करता है और यूरेटर और सारा हम ब्लैडर भी पढ़ेंगे, सारा कंप्लीट हम नोट्स में अच्छे से डिस्कस करेंगे। अभी जस्ट हम इसका बेसिक डिस्कस कर रहे हैं कि हमें ये पता हो कि हम क्या चीज़ पढ़ रहे हैं, उसका क्या वर्क है, ठीक है। तो उसके बाद ये रेड एंड ब्लू में आपको दिख रहा है, ये है हमारे आर्टरीज एंड ये हमारा वेना कैवा, ठीक है, वेन्स। ये हमने हमारे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में हमने डिस्कस किया था, ठीक है। तो आपने ये हमेशा सुना होगा या पढ़ा होगा कि किडनी का क्या वर्क होता है, ये हमारे ब्लड को फिल्टर करती है, ठीक है। फिल्टर कैसे करती है? आर्टरीज के थ्रू ब्लड किडनी में आता है, ठीक है। आर्टरीज के थ्रू ब्लड किडनी में आता है। किडनी में क्या क्या प्रेजेंट होता है, इसमें कैपिलरीज प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। कैपिलरीज के थ्रू ये ब्लड क्या है, फिल्टर होता है और उसके बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट हो जाता है वो यूरेटर के थ्रू ब्लैडर में चला जाता है, ठीक है। और जब यहाँ पर कैपिलरीज के थ्रू जो ये, अ, ब्लड है वो फिल्टर हो जाता है, उसके बाद वेन्स के थ्रू ये ब्लड वापस चला जाता है।
तो किडनी के अंदर हमारे अटैच होती है, आर्टरीज भी अटैच होती हैं, ठीक है, वेना भी अटैच होता है और हमारा जो ये यूट्रस का पार्ट है ये भी इसके साथ अटैच होता है, ठीक है। तो यानी कि फिल्ट्रेशन का काम यहाँ पर पूरा प्रोसेस चलता है, ठीक है। जैसे ही आर्टरी ने ब्लड यहाँ पर भेजा, ठीक है, कैपिलरीज ने सारा प्रोसेस किया और उसके बाद फिल्टर करने के बाद जो भी वेस्ट प्रोडक्ट था ब्लड के अंदर सारा यहाँ से फिल्टर होकर ये ब्लैडर में चला जाता है, ठीक है। ये जो पाइप्स हैं ये सारा यहाँ से जो वेस्ट मटेरियल है सारा यहाँ से इन पाइप्स के थ्रू ब्लैडर में इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। उसके बाद फिल्टर होने के बाद ये वेन्स के थ्रू ब्लड वापस बॉडी में चला जाता है, ठीक है। इन दोनों किडनी में सेम प्रोसेस होता है, ठीक है। यहाँ से भी ऐसे ही वेस्ट प्रोडक्ट यहाँ पर ब्लैडर में इकट्ठा होता है और यहाँ से भी यही प्रोसेस होता है। तो दोनों किडनी का सेम वर्क होता है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि ब्लड हमारी बॉडी को सभी न्यूट्रिएंट्स देता है, ठीक है। ऑक्सीजन, जो भी न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है वो सब जो है ब्लड हमें प्रेजेंट करवाता है, ठीक है। और ब्लड कैसे पहुंचता है हमारे बॉडी में? इन आर्टरीज के थ्रू पहुंचता है, ठीक है। तो जो हमारे बॉडी में वेस्ट प्रोडक्ट होता है, ठीक है, न्यूट्रिएंट्स वगैरह जो जिनकी रिक्वायरमेंट होती है वो बॉडी ऑब्जॉर्व कर लेता है और जिनकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, जो वेस्ट पड़े रहते हैं हमारे बॉडी में, ब्लड क्या करता है उन सारा वेस्ट प्रोडक्ट को भी इकट्ठा करके किडनी में ले आता है, ठीक है। किडनी में ले आने के बाद वो फिल्टर होते हैं, ठीक है। फिल्टर होने के बाद वो सारे एक्सक्रीट हो जाते हैं ब्लैडर के थ्रू, ठीक है। ये चीज़ें थी इसकी बेसिक चीज़ें जो कि हमें जानना ज़रूरी है नोट्स स्टार्ट करने से पहले, ठीक है। ये चीज़ें समझ आने के बाद फिर आपको नोट्स समझना इजी हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसको नोट्स के थ्रू समझते हैं। urinarysystem और Excretory System दोनों का नेम अलग-अलग है लेकिन वर्क सेम है, ठीक है। इसे हम urinarysystem भी बोलते हैं और इसे Excretory System भी बोलते हैं। एक्सक्रीटरी क्या होता है? एक्सक्रीट करना यानी कि बाहर निकालना। जो हमारे बॉडी का वेस्ट प्रोडक्ट है वो इस प्रोसेस में हमारे बॉडी से बाहर होता है, इसलिए इसका नाम रखा हुआ है Excretory System, ठीक है। इंट्रोडक्शन में पढ़ते हैं हम। The urinarysystem is the main excretory system which play a vital role in the maintaining homeostasis of water and electrolytes within the body. तो urinarysystem का क्या काम है? जो हमारे बॉडी में हीमोस्टेसिस ऑफ यानी कि वाटर को, वाटर बैलेंस को बना के रखता है, ठीक है। जितना हमारे बॉडी को वाटर की रिक्वायरमेंट रहती है उतना बॉडी को देता है और जितना जो है वेस्ट हो जाता है, ठीक है, यानी कि एक्स्ट्रा वाटर नहीं रहने देता है बॉडी में, उसको एक्सक्रीट कर देता है, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को बनाकर रखता है ये।
नेक्स्ट पॉइंट है the kidney produce urine that contain metabolic waste product such as urea, uric acid, excretion and some, uh, drugs. यानी कि किडनी का क्या प्रोसेस होता है, ये यूरिन प्रोड्यूस करता है, ठीक है। यूरिन क्या होता है, मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है। जैसे कि जिसके अंदर क्या होता है, यूरिया होता है, यूरिक एसिड होता है, ठीक है, एक्सेशंस होता है एंड कुछ ड्रग्स होती हैं, ठीक है। यानी कि किडनी ये सारा वेस्ट प्रोडक्ट ले जा करके किडनी के थ्रू ये सारा बाहर आ जाता है, ठीक है, ब्लैडर के थ्रू, यूरेथर के थ्रू, और ये सारा बॉडी के बाहर हो जाता है, ठीक है। The urinarysystem has a flowing structure. तो urinarysystem का कुछ स्ट्रक्चर है, जैसे टू किडनी, इसमें टू किडनी होती है, ठीक है, जैसे कि हमने डायग्राम में देखा, विच सिक्रीट यूरिन। किडनी का क्या काम होता है, यूरिन को सिक्रीट करता है, ठीक है। टू यूरेटर्स, दो यूरेटर्स होते हैं, ठीक है, जो पाइप लाइक स्ट्रक्चर था वो था two ureter which convey the urine from the kidney to the urinary bladder. जो क्या काम कर रही थी, किडनी से यूरिन को लेकर के यूरिनरी ब्लैडर तक पहुँचा रही थी, ठीक है। Urinary bladder which collect and store urinary, uh, urine. Bladder का क्या काम था, जो यूरिनरी, अ, अ, यूरिन लेकर के आ रही थी उसको ब्लैडर में इकट्ठा हो रहा था, यानी कि ब्लैडर का क्या काम था, एक तरह का क्या था, वो बैग था, ठीक है, थैली थी जिसके अंदर यूरिनरी, सॉरी, यूरिन इकट्ठा हो रहा था, ठीक है। Ureter through which urine leave the body. और यूरेथर क्या है, बिल्कुल लास्ट में नीचे पतली सी नोक होगी, उसके थ्रू क्या होता है, होता है कि ये यूरिन जो है हमारे बॉडी से बाहर हो जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा इंट्रोडक्शन, ठीक है, एक्सक्रीटरी में। इसमें क्या क्या था कि, अ, urinarysystem क्या करता है, हमारा वाटर बैलेंस बना के रखता है, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस बना के रखता है, और हमारे जो वेस्ट प्रोडक्ट है जैसे कि, अ, यूरिन, इसके अंदर क्या क्या होता है, यूरिया होता है, यूरिक एसिड होता है, एक्सेशन होता है, कुछ ड्रग्स होती हैं, ये सारे को हमारे बॉडी से बाहर निकालता है। और urinarysystem में क्या होता है, दो किडनी होती हैं, दो यूरेटर्स होते हैं, ठीक है, यूरिनरी ब्लैडर होता है एंड यूरेथ्रा होता है, ठीक है। उसके बाद पढ़ते हैं हम किडनी, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये kidney. The kidney lies on the posterior abdominal wall of the each side of the vertebral column behind the peritoneum and below the diaphragm. तो जैसे कि हमने देखा कि किडनी कहाँ पर होती है, बिल्कुल हमारे एब्डोमिनल एरिया में होती है और एब्डोमिनल के बिल्कुल पीछे होती है, ठीक है, यानी कि दोनों, अ, जो हमारी वर्टिब्रल कॉलम है उसके बिल्कुल साइड में होती है, यानी कि दोनों साइड में दो किडनी थी, दोनों साइड में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, behind the peritoneum and below the diaphragm, और डायफ्राम के बिल्कुल नीचे प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो जो डायग्राम मैंने आपको दिखाया वो डायग्राम भी आपने बनाना है, ठीक है। सिंपल जो urinarysystem था, ठीक है, वो भी बनाना है आपने, और आगे जो भी डायग्राम आएंगे किडनी के वो भी आपने बनाने हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट आता है these extend from the level of twelfth thoracic vertebral to the third lumbar region. Means ये लंबाई में कहाँ से कहाँ तक होती है, ये हम, ये हमारी होती है ट्वेल्थ थोरेसिक वर्टिब्रल से लेकर के थर्ड लंबर रीजन तक ये हमारे प्रेजेंट होती है, ठीक है। थोरेसिक वर्टिब्रल क्या होता है और लंबर रीजन क्या होते हैं, ये मैं आपको स्केलेटन सिस्टम, अ, की वीडियो है हमारी, उसमें हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। जिन व्यूअर ने वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से इसको देख सकते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट है हमारा the right kidney is slightly lower than the left due to the space occupied by the liver. Means जो हमारी, अ, किडनी होती है, जो दो किडनी प्रेजेंट होती हैं, उसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है, यानी कि जो राइट साइड में जो किडनी होती है वो थोड़ा सा नीचे होती है, ठीक है, यानी कि थोड़ी सी लोअर होती है। क्यों? क्योंकि, क्योंकि उसके साथ लीवर प्रेजेंट होता है और लीवर अपना स्पेस लेता है और उसकी वजह से वो किडनी थोड़ा सा नीचे आ जाती है, ठीक है। उसके बाद आता है अपीयरेंसेस, यानी कि किडनी कैसी दिखती है हमारी। किडनी आर बीन शेप्ड, ठीक है। किडनी कैसी है? बीन शेप। बीन क्या होता है? बीन्स जो एक बीज, बीज होता है, सीड होता है, ठीक है, उसका शेप आपने देखा होगा, बी-, बिल्कुल बीन के जैसा होता है किडनी का शेप, ठीक है। इसकी लेंथ होती है इलेवन सेंटीमीटर, विड्थ होती है इसकी six centimetre wide and three centimetre thick, and weight होता है इसका वन हंड्रेड एंड फिफ्टी ग्राम, ठीक है। The kidney are enclosed by the sheath of the fibrous connective tissue which is called the renal fascia. और मीन्स किडनी क्या है, किससे बनी हुई है? हमारी कनेक्टिव टिश्यू से बनी हुई है, ठीक है। ये चारों तरफ से किससे, अ, कवर है? ये कनेक्टिव टिश्यू से बिल्कुल कवर है, जिसे हम रीनल फिजल भी बोलते हैं, रीनल फिजिया। अब हम इसका स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि किडनी के अंदर क्या-क्या, उसका पूरा स्ट्रक्चर कैसा होता है, ठीक है, यानी कि उसकी लेयर्स क्या कैसे बनी होती हैं, ठीक है। Kidney has a following main three structure, ठीक है, यानी कि इसका तीन, अ, स्ट्रक्चर होते हैं मेन, जिसमें आता है कैप्सूल, कोर्टेक्स एंड मेड्यूला। ये देखिए किडनी का स्ट्रक्चर, ठीक है, ये शेप देखिए इसकी बीन शेप, ठीक है, बीन की शेप ऐसी होती है। एंड इसके थ्री पार्ट थे हमारे, कैप्सूल, ये जो आउटर लेयर है ये हमारा है कैप्सूल, और इसका इनर पार्ट है हमारा कोर्टेक्स, ठीक है, ये जो हमारा रेड कलर में इनर पार्ट है कोर्टेक्स, एंड ये डार्क ब्राउन कलर में हमारा है मेड्यूला, ठीक है। इसके थ्री मेन पार्ट्स थे, ठीक है, कैप्सूल, कोर्टेक्स एंड मेड्यूला। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम capsule. Outer fibrous sheath of the layer also called the renal fascia, यानी कि जो आउटर लेयर था, जैसे हम अभी डायग्राम में देखा है, जो आउटर लेयर है उसे बोलते हैं हम कैप्सूल, ठीक है।
और जिसे हम रीनल फिजिया भी बोलते हैं। रीनल क्या होता है? किडनी। रीनल को बोलते हैं हम किडनी, ठीक है। सेकेंड आता है हमारा cortex, light red layer of the tissue below the capsule and outside the renal pyramids. तो जो, अ, रेड कलर की लेयर थी, ठीक है, उसे, अ, बोलते हैं हम कोर्टेक्स। एंड ये क्या है? हमारी रीनल पिरामिड्स, ठीक है, रीनल पिरामिड्स के बिल्कुल ऊपर थी, ठीक है। उसके बाद थर्ड आता है हमारा मेड्यूला। तो मेड्यूला में क्या है? Reddish brown inner most layer, और ये बिल्कुल अंदर की लेयर होती है, यानी कि डीपली जो लेयर है वो है मेड्यूला की लेयर, और ये कैसी होती है? रेडिश ब्राउन कलर की लेयर होती है, ठीक है। Consist of pale conical shaped striation called the renal pyramids. और ये कैसी है, इसके अंदर क्या होती है? पाल कॉनिकल शेप्ड होता है ये, और, अ, इसे हम रीनल पिरामिड्स भी बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि स्क्वायर पिरामिड्स बने हुए थे इसलिए इसको हम पिरामिड्स भी बोलते हैं, रीनल पिरामिड्स बोलते हैं, ठीक है। अदर स्ट्रक्चर में क्या क्या आता है इसमें और क्या क्या कंसिस्ट है इसके अंदर? फर्स्ट है इसमें hilum. It is a concave middle border of the kidney where the renal blood and the lymph vessel, the ureters and nervous nerves in enter. और इसमें प्रेजेंट होता है हीलियम। हीलियम कैसा होता है? It's a concave middle border, और ये क्या है? कॉनकेव, ठीक है, कॉनकेव मिडल बॉर्डर होता है किडनी का, जहां पर renal blood and lymph vessel, यानी कि जहां से लिम्फ वेजल और सॉरी ब्लड और हमारे जो नर्व्स होती हैं वो सारे एंटर करते हैं, ठीक है, हीलियम के थ्रू। उसके बाद आता है हमारा रीनल पेपिला, ठीक है, present at the apex of the pyramid through which urine is passes from by the kidney. और ये कहाँ पर? At apex of the pyramids, ठीक है, पिरामिड के बिल्कुल अपेक्स में ये प्रेजेंट होता है और जिसके थ्रू यूरिन जो है पास होता है, किडनी से पास हो जाता है, ठीक है, यानी कि यूरेटर में वो पास हो जाता है, किडनी से यूरेटर में चला जाता है रीनल पेपिला के थ्रू, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा minor and the major, major calyx. These are the area where urine form the renal papilla. और इस एरिया में क्या होता है, यूरिन जो है रीनल पेपिला में जाता है, ठीक है, इसके थ्रू रीनल पेपिला में यूरिन जो है पास ऑन हो जाता है, ठीक है। देन फोर्थ आता है हमारा renal pelvis. Two to three major calyces combined to form the renal pelvis, यानी कि दो से तीन कैलिसिस मिलकर बनाती है रीनल पेल्विस, ठीक है। It is a funnel shaped structure that Narrow when it leave the kidney as a ureter. और इसकी शेप कैसी होती है, फिनल शेप जैसी होती है। और ये क्या है, थोड़ा सा दैट, uh, नैरो, यानी कि थोड़ा सा ये नैरो होता है when it leave the kidney as a ureter, और जब ये किडनी से लीव होता है तो ठीक है। The wall of the calyces and the renal pelvis are lining with the transitional epithelial. और इसकी जो वॉल होती है, ठीक है, वो कै-, कैसी, किससे बनी होती है, हमारी ट्रांजिशनल एपिथेलियम से बनी होती है। उसके बाद आता है हमारा माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर ऑफ किडनी, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर ऑफ किडनी में क्या आता है, इसमें आता है हमारा नेफ्रॉन्स, ठीक है। यानी कि जो किडनी में अगर उसको माइक्रोस्कोप के थ्रू देखा जाए तो एक स्ट्रक्चर दिखता है, इस तरह का स्ट्रक्चर दिखता है जो कि, अ, किडनी के अंदर प्रेजेंट होता है। और ये सारा प्रोसेस जो होता है, फिल्ट्रेशन का जो प्रोसेस होता है, ये सारे नेफ्रॉन जो है परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर ऑफ, अ, किडनी को डिस्कस कीजिए, तो आपने इसमें नेफ्रॉन को एक्सप्लेन करना होता है। ये डायग्राम भी आपने बनाना है, ठीक है। नेफ्रॉन को डिस्कस करते हुए ये डायग्राम आपने एक्सप्लेन करना है। और ठीक है, यहाँ देखिए, ये देखिए आर्टरीज के थ्रू ब्लड जो है, अ, किडनी में प्रे-, प्रेजेंट होता है ये नेफ्रॉन, ठीक है। यहाँ पर ये क्या है, हमारी कैपिलरीज हैं और ब्लड जो है फिल्टर होने के बाद वापस चला जाता है। उसके बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है, ये जो, अ, पैरेट कलर में आपको दिख रहा है, ये जो वेस्ट प्रोडक्ट है, यहाँ से ये सारा किडनी के थ्रू वहाँ से होते हुए ये यूरेटर के थ्रू ब्लैडर में चला जाता है, ठीक है। तो किडनी में ही ये सारे नेफ्रॉन्स का प्रोसेस जो चलता रहता है, ठीक है। यानी कि आर्टरीज भी, अ, आर्टरीज भी वहाँ पर प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। वेना कैवा की भी ब्रांच भी प्रेजेंट होती है, आर्टरी की ब्रांच भी प्रेजेंट होती है और नेफ्रॉन की भी वहाँ पर प्रेजेंट होती है। तो ये सारे मिलकर के ये वर्क करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है इसमें, the kidney contain about 1.2 million functional unit called the nephron and nephron is a microscopic structure of kidney. तो किडनी में क्या होता है, 1.2 मिलियन फंक्शनल यूनिट होती हैं नेफ्रॉन की, ठीक है। और नेफ्रॉन को हम, अ, जो है क्या बोलते हैं, इसको माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर ऑफ किडनी बोलते हैं, ठीक है। यानी कि जब हम माइक्रोस्कोप में इसको देखेंगे तो हमें ये नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर दिखता है, ठीक है, किडनी में। It also contain much smaller number of the collective ducts, ठीक है। इसके अंदर क्या है, कलेक्टिव डक्ट्स प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। इन डक्ट्स के थ्रू जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, एक्सक्रीट हो जाता है, बाहर चला जाता है, ठीक है। यूरेटर के थ्रू ये बाहर हो जाता है, ठीक है। The collecting duct trans, uh, transport urine through the pyramids to the calyces and give the pyramid thin striped appearance. तो इन कलेक्शन, अ, कलेक्टिंग डक्ट का क्या काम है, ये ट्रांसपोर्ट करती है, यानी कि यूरिन को ट्रांसपोर्ट करती है थ्रू द पैरामिड, पैरामिड के थ्रू और कैलिसेस को भेजती है। उसके बाद give the pyramid thin and, uh, sorry thin stripped appearances, और पिरामिड को ये एक थिन स्ट्रिप्ड, uh, अपीयरेंस जो है प्रोवाइड कराती है, ठीक है। The collecting ducts are supported by the collect, uh, collective tissue. जो कलेक्टिव डक्ट्स हैं ये किससे बनी होती है, यानी कि कौन इसको सपोर्ट कर रहा है, कलेक्टिव टिश्यू इसको सपोर्ट करता है। And contain blood vessel, nerves and lymph vessel. और इसके अंदर क्या क्या होता है, ब्लड वेजल्स होते हैं, नर्व्स होती हैं एंड लिम्फ वेजल्स होते हैं, ठीक है। ब्लड वेजल्स क्या होते हैं, नर्व्स क्या होती हैं, लिम्फ वेजल्स क्या होती हैं, ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, हमारे ब्लड, सॉरी सर्कुलेशन सिस्टम में, ठीक है, नर्वस सिस्टम में एंड लिम्फेटिक सिस्टम में। इसके बाद पढ़ते हैं हम नेफ्रॉन्स। नेफ्रॉन्स में क्या क्या होता है। The nephrons is an important tubule closed at one end that join up the collecting duct at the other end, ठीक है। नेफ्रॉन क्या है, ये बहुत एक इंपॉर्टेंट ट्यूबल्स है, ठीक है, वही तो मेन प्रोसेस वही वर्क कर रहा है, ठीक है। और ये क्लोज होता है, यानी कि एक एंड से ये बंद होता है और दूसरे एंड से ये जुड़ा होता है कलेक्टिव डक्ट्स के साथ, ठीक है। द क्लोज और the blind end form cup shape glomer glomerular capsule, ठीक है। यानी कि ये जो क्लोज एंड था वो कैसा दिखता है हमारा, cup shape, cup shape glomerular capsule की तरह दिखता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, बाउनल कैप्सूल भी बोलते हैं जिसे हम, ठीक है। This capsule completely enclose network of the tiny arterial capillaries called the glomerular. Means जो ये कैप्सूल था ये क्या है, कंप्लीटली इनक्लोज नेटवर्क है, ठीक है। किसका नेटवर्क है ये, आर्टरीज, यानी कि आर्टरीज और, अ, कैपिलरीज का ये कंप्लीट नेटवर्क है, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं ग्लोम, ग्लोमेरुलस इसे हम बोलते हैं, ठीक है। The nephron is about 3 centimetre long and is described in 3 part. और जो नेफ्रॉन होता है वो 3 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है और इसे हम 3 पार्ट में, अ, डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। फर्स्ट आता है इसमें, फर्स्ट है the proximal convoluted tubule, second है द मेड्यूलरी लूप या फिर लूप ऑफ हेम-, हेमला, थर्ड है इसमें द डिस्टल कॉन्वोलेटेड, ठीक है। ये 3 पार्ट्स हैं इसके। ये देखिए मैंने भी इसे अपने बुक नोटबुक में, अ, जो है डायग्राम बनाया हुआ है। इस तरह से आप इसे अपने नोट्स के थ्रू इसे तैयार कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं इसमें।
फिफ्थ पॉइंट हमारा, in the cortex and the arteriole the efferent arterioles enter each glomerular capsule and further it divides into the cluster of teeny arteriole capillaries. Means cortex के अंदर ग्लोमेरुलर में जब ये आर्टरीज एंटर करती है, ठीक है, ये जो आर्ट्रियोल्स होते हैं, ठीक है, आर्टरी तो सिंगल आर्टरी हुई, ठीक है, आर्ट्रियोल्स क्या होती हैं, ग्रुप ऑफ आर्टरीज, यानी कि काफ़ी सारी आर्टरीज जब ग्लोमेरुलर में एंटर करती हैं तो ये आगे डिवाइड हो जाती हैं क्लस्टर में, ठीक है, जिन्हें हम आर्टेरियल कैपिलरीज बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद सिक्स पॉइंट है, the blood vessel leading away from the glomerular, uh, glomerulus in, uh, is the efferent arterioles. और जो ब्लड वेजल्स है वो क्या है, लीड करती है, यानी कि अवे यानी कि दूर हो जाती है ग्लोमेरुलस से, and is the efferent arteriole, और जो है efferent arterioles. The efferent arterioles divided into the two peritubular capillaries network, ठीक है, जो एफरेंट आर्ट्रियल्स है वो आगे डिवाइड होती हैं सेकेंड, uh, पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज नेटवर्क में, ठीक है, which allow exchange between the fluid in the tubules and in the blood stream. जो जिसका क्या काम है, जिसमें एक्सचेंज होता है, ठीक है, यानी कि जो फ्लूइड है वो चला जाता है ट्यूबल्स में and in the blood veg-, blood stream में जो है वो फ्लूइड एंटर कर जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा नेफ्रॉन का पूरा स्ट्रक्चर और इसका क्या-क्या प्रोसेस होता है नेफ्रॉन में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस। अ, नेक्स्ट वीडियो में हम function of kidney, ureter and ureter को डिस्कस करेंगे एंड, uh, यूरिनरी ब्लैडर को भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको अभी तक, uh, इतना ये समझ में आ गया होगा। Thank you for watching guys.